शुभ प्रभात बच्चों, हिंदी सुलभ भारती सातवीं कक्षा का पाठ आज हम पढ़ेंगे। तो पाठ का नाम है पृथ्वी से अग्नि तक। तो देखिए, यह पाठ doctor A P J Abdul Kalam इन्होंने लिखा है। तो यहाँ पर उनका परिचय हम देखेंगे। तो उनका जन्म 15 अक्टूबर 1931 में रामेश्वरम तमिलनाडु में हुआ है। तो उनकी मृत्यु 27 जुलाई 2015 में हुआ है। तो देखिए, उनकी रचनाएँ जो है अग्नि की उड़ान, छुआ आसमान आदि। तो देखिए, उनका परिचय डॉक्टर अब्दुल कलाम जी ने राष्ट्रपति पद को विभूषित किया। अनमोल योगदान के लिए आपको भारत रत्न सम्मान प्राप्त हुआ है। तो देखिए, इनको क्या-क्या मिला है, तो उनको भारत रत्न यह सम्मान भी प्राप्त हुआ है और ये हमारे क्या थे, राष्ट्रपति भी थे। तो देखिए, यहाँ पर उनका जो आत्मकथा है तो अग्नि, तो उसमें से थोड़ा अंश यहाँ पर उन्होंने आपको पढ़ने के लिए दिया है। तो प्रस्तुत आत्मकथा अंश में लेखक ने अग्नि के प्रक्षेपण में आने वाले कठिनाइयों, वैज्ञानिकों के अथक परिश्रम को बताया है। तो देखिए, अथक परिश्रम किस तरह से किया जाता है यह हमें इस पाठ से अनुभव होगा। तो चलिए हम पढ़ेंगे। तो देखिए, यहाँ पर बालासोर में अंतरिम परीक्षण का काम पूरा होने में अब भी कम से कम एक साल की देरी थी। तो देखिए, यह बालासोर है। तो यहाँ पर बालासोर कहाँ पर है, नकाशा में आपको दिखाया गया है। तो यह आपको जो बाजू में है वह क्या है, तो वह रॉकेट है। तो देखिए, वह रॉकेट का नाम है पृथ्वी। तो देखिए, बालासोर में अंतरिम परीक्षण का काम पूरा होने में अब भी कम से कम एक साल की देरी थी। हमने पृथ्वी के प्रक्षेपण के लिए श्रीहरिकोटा अंतरिक्ष में विशेष सुविधाएँ प्रस्तावित की। इनमें से एक, देखिए, इनमें से एक क्या था, लॉन्च पैड था, ब्लॉक हाउस, नियंत्रण उपकरण तथा चलित दूरमिति केंद्र शामिल थे। तो देखिए, पृथ्वी उपग्रह को 25 फरवरी 1928 को सुबह ग्यारह बज के तेईस मिनट पर, तो देखिए यहाँ पर पृथ्वी पृथ्वी उपग्रह को, यहाँ पर पृथ्वी उपग्रह को 25 फरवरी 1928 को सुबह ग्यारह बजकर तेईस मिनट पर छोड़ा गया। यह देश के रॉकेट विज्ञान के इतिहास में एक युगांतकारी घटना थी। निर्देशित मिसाइलों के क्षेत्र में एक आत्मनिर्भर देश के रूप में पृथ्वी के उद्भव ने संसार के सभी विकसित देशों को विचलित कर दिया। तो देखिए, यहाँ पर जो ये निर्देश निर्देशित मिसाइलों के क्षेत्र है, यहाँ पर आत्मनिर्भर कौन बना, हमारा भारत देश। तो इससे बाकी के देश में क्या हो गए, बाकी के देश विचलित हो गए। तो विकसित देशों को विचलित कर दिया।
सामर्थ्यशील नागरिक अंतरिक्ष उद्योग और व्यवहार मिसाइल आधारित सुरक्षा प्रणालियों ने भारत को चुनिंदा राष्ट्रों के समूह में पहुँचा दिया था। तो देखिए, यहाँ पर हमारा जो पृथ्वी यह रॉकेट है, वह क्या हुआ? चुनिंदा राष्ट्रों के समूह में हम पहुँच गए। किसके, किस किनके लिए? तो यह राष्ट्रपति अब्दुल कलाम के जो योगदान है, उन योगदान के कारण हम इन चुनिंदा राष्ट्रों में पहुँच गए हैं। तो देखिए, यहाँ पर पृथ्वी यह यह मिसाइल हमने आ, क्या क्या दिखाया यहाँ पर? तो देश विविध देश के नकाशों पर यहाँ पर आप, आपको अग्नि यह दिखाई दे रहा है। लेकिन क्या एक पृथ्वी ही पर्याप्त होगा? क्या चार पाँच मिसाइल प्रणालियों का स्वदेशी विकास स्वदेशी विकास हमें पर्याप्त रूप से ताकतवर बना पाएगा? उसी समय अग्नि को एक टेक्नोलॉजी प्रदर्शन परियोजना के रूप में विकसित किया जा रहा था। तो देखिए, यहाँ पर अग्नि को एक टेक्नोलॉजी प्रदर्शन परियोजना के रूप में विकसित किया जा रहा था। तो देश के भीतर उपलब्ध समस्त संसाधनों को दांव पर लगाकर यही एक उत्तर था। तो देखिए, यहाँ पर क्या करना, एक सभी समस्त संसाधनों को दांव पर लगाना था। तो यही एक उत्तर था कि अग्नि को परि, जो टेक्नोलॉजी प्रदर्शन है, परियोजना है, वह विकसित हो पाएगा। अग्नि टीम में 500 से अधिक क्या थे, वैज्ञानिक थे और इन विशाल प्रक्षेपण में अनेक संगठनों का नेटवर्क बनाया गया था। तो देखिए यहाँ पर विविध वैज्ञानिक बैठे हुए हैं और उनके सामने क्या है, नेटवर्क है। तो देखिए आगे, अग्नि का प्रक्षेपण 20 अप्रैल उन्नीस सौ नवासी को निर्धारित किया गया। तो देखिए यहाँ पर क्या किया गया है, अग्नि का प्रक्षेपण जो है 20 अप्रैल को उन्होंने निर्धारित किया है। तो यह एक अभूतपूर्व अभ्यास होने जा रहा था। तो यहाँ पर 20 अप्रैल को जो उन्नीस सौ नवासी है, तो यहाँ पर यह अग्नि हमें अंतरिक्ष प्रक्षेपण यान के विपरीत मिसाइल प्रक्षेपण में व्यापक स्तर पर सुरक्षा संबंधी खतरे शामिल होते हैं। तो देखिए यह एक अभूतपूर्व अभ्यास होने जा रहा था। कब? 20 अप्रैल को, 20 अप्रैल सौ नवासी को। तो देखिए यहाँ पर अंतरिक्ष प्रक्षेपण यान के विपरीत मिसाइल प्रक्षेपण में व्यापक स्तर पर सुरक्षा संबंधी खतरे शामिल होते हैं। प्रक्षेपण की पूर्व तैयारी की सारी गतिविधियाँ तक कार्यक्रम अनुसार पूरी हो गई थी। तो देखिए यहाँ पर जो गतिविधियाँ हैं, अलग-अलग कार्यक्रम है, वो प्रक्षेपण की पूर्व तैयारी जो उन्होंने की थी उनके अनुसार ही हो रही थी। तो देखिए उसी समय क्या हो रहा है, जिस समय हम टी फोर्टीन सेकंड पर थे, कंप्यूटर ने संकेत दिया कि उपकरणों में से कोई एक ठीक से काम नहीं कर रहा है, इसे तुरंत सुधार लिया गया। इस बीच निचले रेंज केंद्र ने होल्ड के लिए कहा। अगले कुछ सेकंडों में जगह जगह होल्ड की ज़रूरत पड़ गई, हमें प्रक्षेपण स्थगित करना पड़ा। तो देखिए यहाँ पर क्या क्या हुआ है कि यह जो अग्नि प्रक्षेपण है तो 20 अप्रैल उन्नीस को निर्धारित किया गया था। तो जब ये सभी पूर्व तैयारी हो गई थी, तब क्या हो गया, तभी वहाँ पर एक बीस सेकेंड, चौदह सेकेंड का क्या संकेत मिला कि ठहर जाओ, कहाँ पर तो क्या हो गई है, कि कुछ तो बिगाड़ हो गई है। तो उसी समय अलग अलग जगह से फिर से होल्ड के क्या आ गए, संदेश आ गए। इस तरह से वहाँ पर वह प्रक्षेपण स्थगित करना पड़ा। तो देखिए, मैं अपनी टीम के सदस्यों से मिलने गया जो सदमे और शोक की हालत में थे। मैंने S S L V three के अपने अनुभव को उनके साथ बांटा। तो देखिए, यहाँ पर एस एल वी, यहाँ पर पृथ्वी का जो प्रक्षेपण स्थगित हो गया, अग्नि का प्रक्षेपण जो स्थगित हो गया, तो वहाँ पर अब्दुल कलाम जी कहाँ पर गए, उनके मित्रों के पास गए, उन वैज्ञानिकों के पास गए और उन्होंने अपना जो एस एल वी थ्री का जो अनुभव है उनके साथ उन्होंने साझा किया है, बांटा है। तो देखिए, मेरा प्रक्षेपण यान तो गिरकर समुद्र में खो गया था, लेकिन उसकी वापसी सफलता के साथ हुई। तो देखिए, यहाँ पर समुद्र है और उसके वह सफलता के साथ हुई है। वहाँ पर वह उनसे बातचीत कर रहे, साझा कर रहे। आपकी मिसाइल अभी तक आपके सामने है। वास्तव में आपने कुछ भी ऐसा नहीं खोया है जिसे एक दो हफ्तों के काम से सुधारा न जा सके। इस विवरण ने उन्हें जड़ता की हालत से झकझोर कर बाहर निकाल लिया और सारी की सारी टीम उपप्रणालियों की जांच और उन्हें ठीक करने के काम में फिर से जुट गए। तो देखिए, सारे क्या हो गए, फिर से काम में जुट गए हैं। तो अगले द, दस दिन तक दिन रात चले विस्तृत विश्लेषण के बाद हमारे वैज्ञानिकों ने मिसाइल को एक मई 1900, तो देखिए यहाँ पर क्या है, यह सभी उपप्रणालियाँ हैं, उनकी जांच और उन्हें ठीक करने में लगा लगे हुए हैं सारे। तो दस दिन के बाद क्या हो गया है, एक मई उन्नीस सौ नवासी को प्रक्षेपण के लिए तैयार किया गया कर लिया, लेकिन स्व स्वचालित कंप्यूटर जांच अवधि के दौरान टी टेन सेकेंड पर एक होल्ड का संकेत दिखाई पड़ा। फिर से क्या हो गया, यहाँ पर टेन सेकेंड का होल्ड फिर से दिखाई दे गया का संकेत दिखाई पड़ा। प्रक्षेपण फिर एक बार स्थगित करना पड़ा। रॉकेट विज्ञान के क्षेत्र में इस तरह की चीज़ें बहुत आम है और अक्सर अन्य देशों में भी होती रहती है। तो देखिए, यह क्या है, आम बात है। इस तरह से उन वहाँ यहाँ पर अब्दुल कलाम बता रहे हैं। मैंने D R D L R C I परिवार के 2000 से भी अधिक सदस्यों को संबोधित किया। तो देखिए, वहाँ पर फिर से उन्होंने संबोधित किया है। बहुत मुश्किल से ही कभी किसी प्रयोगशाला या आर डी एन की संस्थान को देश में पहली बार अग्नि जैसी प्रणाली विकसित करने का अवसर मिलता है। तो देखिए, यहाँ पर अग्नि यह प्रणाली विकसित करने का अवसर उन्हों उन्हें मिला है। यह महान अवसर हमें दिया गया है। स्वाभाविक रूप से बड़े अवसर अपने साथ बराबर की चुनौती चुनौतियाँ लेकर आते हैं। हमें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। समस्याओं को हमें हराने का मौका नहीं देना चाहिए। देश को हमसे सफलता से कम कुछ भी पाने का अधिकार नहीं है।
तो देखिए, आइए सफलता को लक्ष्य बनाइए। अपना संबोधन लगभग खत्म कर चुका था कि मैंने लोगों को कहते हुए पाया, मैं आपसे वादा करता हूँ, महीने के खत्म होने के पहले ही अग्नि का कामयाबी से प्रक्षेपण करने के बाद हम यहाँ वापस मिलेंगे। तो देखिए, यहाँ पर उन्होंने डीआरडीएल और आरसीआई परिवार को 2000 जो सदस्य थे उनके सामने उन्होंने क्या कहा है, अपनी बात रखी है कि यह यह जो अग्नि प्रक्षेपण है, यह अवसर सभी को नहीं मिलता है, तो हमें मिला है। तो ये जो प्रक्षेपण है यह किससे भरा है, चुनौतियों से भरा है। तो इसे हम हिम्मत न हारते हुए इन समस्याओं को हमें हल करते हुए इसे सफलता बनाना है। इस तरह से उन्होंने सभी को मार्गदर्शन किया है। तभी सबने क्या कहा है कि हम भी यह वादा करते हैं कि यह जो अग्नि का काम है वह हम क्या करेंगे, कामयाब ही बने बनाएँगे और तभी हम आपसे मिलेंगे। तो देखिए, यह किसी आशय से कम नहीं था कि ऐसे सैकड़ों कर्मचारियों ने लगातार काम करके प्रणाली की तैयारी का काम स्वीकार्यता परीक्ष परीक्षणों सहित केवल दस दिन में पूरा कर डाला। लेकिन अब बाधाएँ पैदा करने की बारी विपरीत मौसम की थी। एक चक्रवात का खतरा मंडरा रहा था। सभी कार्य केंद्र उपग्रह संचार के जरिए आपस में जुड़े हुए थे। मौसम संबंधी आंकड़े रुक रुक कर आने लगे और 10 मिनट के अंतराल में उनकी बाढ़ सी आ गई। तो देखिए, यहाँ पर सभी कर्मचारियों ने क्या किया है, लगातार काम करके प्रणालियों को पूरा कर लिया है और यह काम सिर्फ दस दिन, केवल दस दिन में पूरा किया है। लेकिन अब जो विपरीत बाधाएँ डालने वाली जो कंप्यूटर की बारी थी, तो अब बारी थी मौसम की। तो मौसम क्या, मौसम का हाल था कि वहाँ पर एक चक्रवात आ रहा था, मंडरा रहा था। तो देखिए, अंततः प्रक्षेपण 22 मई उन्नीस सौ नवासी के रोज़ निर्धारित किया गया। तो अंततः कब निर्धारित किया गया? 22 मई उन्नीस सौ नवासी के रोज़ निर्धारित किया गया। यह पूर्णिमा की रात थी। ज्वार ज्वार के कारण लहरें किनारों से टकरा टकरा कर और अधिक शोर मचा रही थी। क्या हम अग्नि के प्रक्षेपण में कल सफल होंगे? यह सवाल हमारे दिमागों में सबसे ऊपर था, लेकिन हम में से कोई भी उस सुंदर रात के जादू को खंडित करना नहीं चाहता था। एक लंबी खामोशी। तो देखिए, यहाँ पर सभी उस प्रक्षेपण के लिए तैयार थे और क्या तारीख क्या तय हुई? 22 मई उन्नीस सौ नवासी। तभी उन सभी के ख्यालों में क्या था, सवाल था कि दिमागों में कि अब कोई कठिनाई ना आए। क्या हम अग्नि के प्रक्षेपण में सफल होंगे, यह सवाल सबके दिमाग में था। लेकिन वहाँ पर जो रात का वर्णन इन्होंने किया है तो वह किस तरह से है, पूर्णिमा की रात है और वह बहुत सुंदर दिखाई दे रही है। एक लंबो लंबी खामोशी तोड़ते हुए आखिरकार रक्षा मंत्री महोदय ने मुझसे पूछा। तो देखिए यहाँ पर उन्होंने पूछा है, कलाम, कल तुम अग्नि की कामयाबी का जश्न मनाने के लिए मुझसे क्या उपहार चाहोगे? यह एक मामूली सा सवाल था, लेकिन मैं तत्काल इसका कोई भी जवाब नहीं सोच पाया। मैं क्या चाहता था? क्या था जो मेरे पास नहीं था? कौन सी चीज़ मुझे और खुशी दे सकती थी? और तब मुझे जवाब मिल गया, हमें आरसीआई में लगाने के लिए एक लाख पौधों की ज़रूरत है। मैंने कहा। अगले दिन सुबह सात बजकर दस मिनट पर अग्नि मिसाइल प्रज्वलित हो उठी। यह एक परिपूर्ण प्रक्षेपण था। सभी उड़ान मानक पूरे हुए। यह एक दुख स्वप्न भरी नींद के बाद एक खूबसूरत सुखद सुबह में जागने जैसा था। हम अनेक कार्य केंद्रों पर पाँच साल की कड़ी मेहनत के बाद लॉन्च पैड पर आए थे। पिछले पाँच हफ्तों में गड़बड़ियों की एक श्रृंखला की अग्नि परीक्षा से गुजर रहे थे, लेकिन अंततः हमने यह करके दिखा दिया। तो देखिए यहाँ पर आपको जो अग्नि मिसाइल है वह प्रज्वलित हो उठने वाला यह दृश्य है। तो देखिए वहाँ पर रक्षा मंत्री ने उन्होंने पूछा है कि आपको क्या चाहिए आपकी कामयाबी के बाद, तो उन्होंने क्या मांगा है कि एक लाख पौधे उन्होंने वहाँ पर मांगे हैं। और ये सब कितना कार्यकाल उन उन्हें लगा है अग्नि के प्रक्षेपण के लिए, पाँच साल की कड़ी मेहनत उन्होंने यहाँ पर किया है। तो देखिए यह मेरे जीवन के महानतम क्षणों में से एक था। सिर्फ छः सौ सेकंड की भव्य उड़ान ने हमारी सारी थकान को एक पल में धो डाला। सालों की मेहनत का क्या शानदार नतीजा मिला। तो देखिए इस तरह से उन्होंने अपना अग्नि प्रक्षेपण का जो सा अनुभव है आपके साथ बांटा है और शेयर किया है। तो इस तरह से पृथ्वी से अग्नि तक उन्होंने आपको यहाँ पर उनका अनुभव बांटकर बताया है। तो धन्यवाद।